नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल पे देखिए एक बड़ी अपडेट है वो SI एक्जाम को लेके निकल के रही है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर देना देखिए अगर आप यह ताते थे कि एक्जाम पोस्ट मॉड हो तो जरूर आपको यह जो निव्ज निकल के आई है बहुत ही गजब लगेगी देखिए मापको दिखा देता हूं सो अपने हाई कोर्ट से एक ख़बर निकल के आई है कि SI एक्जाम को लेके रिट है याची का है वो लगाई जा चुकी है और इसकी सुनवाई है वो भी नो तारिक को होने वाल वो हम आपको दिखा देता हूं कि कौन से केस नंबर है और कौन सा कोर्ट नंबर है देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो तेरा नंबर कोर्ट है तेरा नंबर कोर्ट में है वो सुनवाई होनी है अपनी तो अपनी जो बारी है अपने जो सुनवाई की वो कितने बज़े त का जाएगी वो इस हिसाब से आप पे अंदाजा लगा सकते हो देखिए यहाँ पे 147 नमबर मतलब यहाँ पे आपका case है यहाँ पे आप देख सकते हो यह सुमिच सर्मा जो आई है YouTuber है उन्होंने यह याचिका है वो लगाई है यहाँ पे आप देख सकते हो यह case नमबर है और यह आप यहाँ पे देख सकते हो कि सुमिच सर्मा ने यहाँ पे याचिका लगाई है यहाँ पे आप देख सकते हो RPSC यहाँ पे response करने बाड़ी है जो judge रहने बाड़े हैं वो भी मापको राने वाड़े हैं और यह एक बड़ी अपडेट है वो निकल क्या रही है कोई doubt हो या कोई concept ना समझ में आए board हो या J-nit पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो उसका solution है फिलो एप अपने doubt को किसी भी time कलियर करे in these three easy steps सबसे पहले इस app को प्ले स्टोर या एप स्टोर से डाउनलोड कर लें अपने phone number से easily sign up कर लें अपने question का picture लें या उसे type करके submit कर लें और फिलो आपको 60 second में इंडिया के top experts से live call पे connect कर देगा So guys, it's simple Have any question then ask फिलो इस app का link निचे description में मिल जाएगा उससे पहले भी 11 तारिक को क्या है कि ये 9 तारिक को सुनाई हो जाएगी और 11 तारिक को जैपूर बंद का एलान है वो किया गया था एक update है वो पहले मैंने आपको दी थी तो वीडियो अच्छी लगी हो तो share जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ और like जरूर कर देना दोस्तों 9 तारिक को यहाँ पे सुनाई होने वाली है और आप ये मान के चलो कि 12 बज़े तक आसाने आराम से 12 बज़े तक सुनाई है वो पूरी हो जाएगी ये मान के चलो आप तो update है वो अपने दोस्तों के साथ share करना और like जरूर कर देना